हे गाइस वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड दोस्तो आज के वीडियो में अम लोग ऐसे बहुत ही कमाल के टॉप 5 मोबाइल वीडियोग्राफिक कलर गेडिंग एप के बारे में बात करने वाले इजीली और प्रोफेशनली कलर गेड कर पाओगे आपको आपको एडिट आरो पता ही होने चाहिए कलर गेडिंग आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सभी प्रीमियम एप्लिकेशन होगी आपको खरीदने की जरुवत नहीं पड़ेगी सिंपली डाउनलोड कर लेना वीडियो को एक ठीकेशन अपको पता ही होगी इसमें कलर गेडिंग नहीं आता हो तो में आपको शीखाने वाला हो तो 5 पहले Color Adjustment पर क्लिक कर लेता हूं यहां पर brightness थोड़ी बढ़ा देता हूं saturation और contrast को थोड़ा कम कर देता हूं इतना हो जाने के बाद simply हमें Color Filter पर चले जाना है और यहां पर कुई भी एक फिल्टर एपलाई कर देना है तो यह एप में latest version के unlock link आपको description में प्रोवाइड कर दूगा और अगर काइन मास्टर में जो भी नय अपडेट आएगा लिंक भी अपडेट कर दी जाएगी तो आप चेक आउट कर सकते हो description और डिरेक्टर यह एप में एक Color Filter है जो मेरा बहुत ही personal favorite है जब भी मैं इस एप को यूज़ करता हूँ वह फिल्टर तो लगाता ही हूँ दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे कलर फिल्टर करना है वीडियो पे क्लिक कर लेना है फिर कलर फिल्टर पे क्लिक कर लेना है यहाँ पे डेर सारे फिल्टर आपको नजर आने लगेगे अगर आपके फोन में कम फिल्टर नजर आ तो गेट मोर पे क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हो, बहुत से कलर फिल्टर आपको मिल जाएगे जो अनलाइन आपको डाउनलोड करने पड़ेगे, पावर डेरेक्टर एप के लेटेस वर्जिन की लिंक आपको डिस्क्रिप्टिप्शन में मिल जाएगी ये लिंक भी जो मेरा बहुत ही फिवरेट है इसको मैं हर टाइम अपलाई करता हूँ जब मैं इस एप में एडिटिंग करता हूँ तो गाइस आपका कौन सा फिवरेट कलर फिल्टर है मुझे कमेंट में जरूर से बताना तो अब यहाँ पे फिल्टर एपलाई करने के बाद नीचे एडिटेस्मेंट पे क्लिक के लेना है यहाँ पे ब्राइटनेस, सेचुरेशन, कॉंट्रेस और एक नया ओप्सन मिलेगा हुई का यह ओप्सन आपको काइन मास्टर में नहीं मिलेगा एडिटेस्मेंट के नीचे एक और नया टूल मिलेगा वाइट बैलेंस यह भी आपको काइन मास्टर में देखने को नहीं मिलेगा इन तीनो टूल की मदद से आप बहुत ही प्रोफेशनली कलर खिल्टर कर पाओगे आपकी वीडियोस को तो गाइस जाओ याँ जल्दी से इस एप्लिकेशन को डाउनलोड कर दो तो चलिए अब आगे की कलर गेडिंग एप्लिकेशन को देख लेते हैं तो गाइस थर्ड नंबर पे आती है एप्लिकेशन उसका नाम है वीवाकट दोस्तो अगर आप यूटूबर हो या फिर कॉंटेंट क्रियेटर हो टिक टोकर हो ये अप्लिकेशन कलर गेडिंग के लिए बहुत ही अच्छी है वीवाकट नाम है इस एप्लिकेशन का जाओ याँ जल्दी से डाउनलोड कर लो यह application में बहुत ही अच्छे से color grading होती है अभी जो आप color grading देख रहे हो वो मैंने उसी application में किये तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे VivaCut में color grading करते है VivaCut दोस्तो यह application मेरी personal favorite app है तो मैं आपको सबसे पहले यही पता देता हूँ कि इस app में मैं करता क्या क्या हूँ दोस्तो मेरे को यह application में animator, color filter, color adjustment, transition, VFX और काफी सारे tools मेरे को बहुत ही पसंद है इसी वज़े से मेरे को यह application बहुत ही पसंद है दोस्तो यह application एक TikTok creator और YouTube creator के लिए बहुत ही valuable है क्योंकि यह application आपको play store पे तो मिल जाएगी आप install भी कर दोगे लेकिन आप use नहीं कर पाओगे इसको सबसे पहले purchase करना पड़ेगा लेकिन मैंने आप logo के लिए इस application का unlock version निकाल लिया है दोस्तो इस app का link आपको description में मिल जाएगा free version है आपको simply install करके use करना है तो आपके वीडियो में एक अलगी चमक आएगी तो यार आपने दिखाए होगा मेरे facecam वीडियो पे आपने color editing देखी होगी color adjustment मैं इसी app में करता हूँ और दोस्तो animation जो मैं use करता हूँ facecam वीडियो में वो भी मैं इसी application में से करता हूँ दोस्तो सबसे पहले मैं color adjustment में जाके सारे tools apply कर देता हूँ फिर मैं यहाँ पर बहुत ही अच्छा वाला color filter apply करके animation लगा देता हूँ तो मेरी video complete हो जाती है आप बहुत ही अच्छी color grading कर पाऊँगे दोस्तो अगर आपको यह application पसंद आई हो तो इसका लिंक आपको description में मिल जाएगा तो guys second number पर आती है VSCO यह application बहुत ही अच्छी है lightroom में जैसे photo editing करते हैं वैसे आप video editing भी कर पाऊँगे क्योंकि यह lightroom में color grading होता है बहुत ही professionally होता है उसमें आप एक है color का highlight, luminize और सब कुछ change कर सकते हो वैसे ही आप video में भी कर सकते होगे तो चले मैं आपको दिखा देता हो कि कैसे करना है VSCO बहुत ही तगड़ी application है दोस्तो बीच वाले icon studio पे click कर लेना है और हमें कोई भी एक video को import कर लेना है इस app में यहाँ पे video आ जाने के बाद आपको धेर सारे presets नजराएगे यह ready made color presets है जिसको आप apply करके automatically color grade कर पाऊगे वीडियो को तो सबसे पहले मैं कुछ आपको ready made presets दिखा देता हूँ फिर यहाँ पे इसके tools के बारे में बात करेंगे दोस्तो इस app में बहुती premium color presets है जिसको आप use करके बहुती lit video बना सकते हो अगर आपने कोई भी वीडियो पे color preset select किया उसका आप fade भी adjust कर सकते हो और दोस्तो आपके जो भी personal favorite color filter है उसको आप favorite के folder में भी डाल सकते हो तो जब भी आप video editing करो simply आपको favorite वारे filter को ही apply करना है आ चले यार मैं आपको color adjustment tools दिखा देता हूं दोस्तो जैसे ही आप adjustment के icon पे click करोगे आपको वो सारे tools नजर आएगे जो lightroom application में है तो जिनको नहीं पता मैं बता दू फोटो editing के लिए एक mobile application है adobe lightroom mobile जिसको आप use करके बहुत ही कमाल के photos edit कर पाओगे और ज्यादा तर लोग को यह application के बारे में पता ही होगा और बहुत लोग तो edit करते होगे और जिन लोगों को photo editing यह application में आती है उन लोग के लिए vseo application बहुत ही easy है video editing के लिए तो दोस्तो अगर आपको यह app पसंद आई हो और हमारा वीडियो थोड़ा भी helpful रहा हो प्लीज यह वीडियो को like करके ही जाना और अगर आप चैनल पे new visit कर रहे हो तो subscribe करके bell notification all पे कर देना तो चलिए आगे की color grading applications देख लेते हैं तो दोस्तो first number पे जो application आती है उसका नाम ह 3D LUT यह application बहुत ही कमाल की है क्योंकि यह PC में जो software होता है Adobe Premiere Pro इसमें LUTS apply करते है वही LUTS आपको यह application में मिलेगे जो कि आप mobile में यूज़ कर पाऊगे सिंपली आपको वीडियो को डालना है और वीडियो पे LUTS apply करना है तो आपको वीडियो color grade अटोमेटिकली हो जाएगा इस application पर मैंने already tutorial बना के रखा है उपर i button पर यह video show हो रहागा इस पर टच करके आप इस वीडियो को देख सकते हो तो दोस्तों यह top 5 application में से कौनसी application प पता थी वो भी आप comment कर सकते हो वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज यार एक लाइक कर देना क्योंकि आपके एक लाइक सामें बहुत motivation मिलता है चैनल पर नहीं हो तो subscribe करके bell notification all पर कर देना तो चले दोस्तों मैं आपको मिलता हूँ अगली वीडियो में तब तक के लिए बा प्राइद में पर आपके लाइक